सपोज कि आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं और आप रोज़ कॉलेज जाते हैं, पर इसके बावजूद भी आपके टीचर्स आपसे पूछते हैं कि तुम कॉलेज क्यों नहीं आते, और आपका जवाब आता है सर मैं आता तो हूँ। इस तरह के सेंटेंसेस को हम कैसे इंग्लिश में बना सकते हैं? अगर आप सिंपली ऐसे कहते हो कि आई कम सर, तो उसमें वो जोर नहीं दिखेगा कि मैं आता तो हूँ। इस तरह के सेंटेंसेस को हम इंग्लिश में कैसे बना सकते हैं? सबसे पहले समझते हैं कि इस तरह के सेंटेंसेस को हम emphatic sentences कहते हैं। emphatic sentences का मीनिंग होता है जिसमें कोई जोर दे के बात कही गई हो, उसे हम क्या कहते हैं? Emphatic sentences. अब मैंने हर एक टेंस में, टेंस होते कितने हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, उसकी भी चार चार आगे डिविजन्स होती है। मैंने हर एक टेंस में आपके लिए एक एक सेंटेंस की एग्जांपल बना रखी है emphatic sentence की। सबसे पहले प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात कर लेते हैं। अगर आप उसमें सिंपली कहते हैं कि आई कम, मैं आता हूं, पर आपने बोलना है कि मैं आता तो हूं, तो आप कैसे कहेंगे? आप प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज होने वाला हेल्पिंग वर्ब, प्रेजेंट इंडेफिनिट में कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज होता है? वो होता है डू। तो आप को सब्जेक्ट के बाद आपने डू यूज करना है और उसके बाद फर्स्ट फॉर्म की इस्तेमाल होगा, फर्स्ट फॉर्म का यूज होगा। I do come, I do come, मैं आता तो हूं। इसकी एक और एग्जांपल बना लेते हैं, I do help the poor, मैं गरीबों की हेल्प करता तो हूं, मैं गरीबों की हेल्प करता तो हूं। तो जिस सेंटेंस में आप अपनी बात पे जोर देके कह रहे हो उसे हम क्या कहते हैं? Emphatic sentences. अब प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस की एग्जांपल ले लेते हैं। I am appearing in the test. ये तो सिंपल एग्जांपल होगी कि मैं टेस्ट में अपीयर हो रहा हूँ, मतलब मैं टेस्ट दे रहा हूँ। पर अगर आपने कह रहा, कहना है कि मैं टेस्ट दे तो रहा हूँ, मैं टेस्ट में अपीयर हो तो रहा हूँ, तो आप उसे कैसे कहेंगे? सबसे पहले यह है I am. अगर आप कोई बात सिंपली कह रहे हो तो आप कॉन्ट्रैक्शन का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको कॉन्ट्रैक्शन नहीं पता तो कॉन्ट्रैक्शन होती है कि किसी वाक्य को छोटा कर कर लिखना, जैसे कि एम को छोटा करके मैं अपोस्ट्रोफी एम डाल रहा हूँ तो इसकी प्रोनाउंसिएशन होगी I am, I am, इसकी होगी I am, इसकी होगी I am, इसकी होगी I am. तो कॉन्ट्रैक्शन पे हमने एक वीडियो बना रखी है, वीडियो का लिंक ऊपर आए बटन पे मिल जाएगा। तो अगर आप अपनी बात को सिंपली कह रहे हो तो आप कह सकते हो I am appearing in the test. अगर एम्फेटिक बनाना है तो आप कह सकते हैं I am appearing in the test, मैं टेस्ट में अपीयर तो हो रहा हूं। एक ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें जो हेल्पिंग वर्ब है उस पर जोर दिया जाता है। जैसे कि प्रेजेंट इंडेफिनिट में आई कम के साथ कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है, मतलब अगर कोई सेंटेंस पॉजिटिव सेंटेंस है तो उसके साथ कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं यूज होता है। पर अगर वो emphatic sentence है तो उसके साथ हमें एक हेल्पिंग वर्ब की जरूरत पड़ती है। आगे एग्जांपल ले लेते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की।
इसमें यह है I have eaten food, मैं, मैंने खाना खा लिया है या मैं खाना खा चुका हूँ। पर आपने अगर उस पर जोर दे के कहना कि मैंने खाना खा तो लिया है, मैंने खाना खा तो लिया है, तो उसके बाद आप कॉन्ट्रैक्शन हटा दोगे, I have को हटा के आप यूज करोगे I have eaten food, I have eaten food. आपने जो हैव है इस हेल्पिंग वर्ब को आपने जोर दे के बोलना है, I have eaten food, मैंने खाना खा तो लिया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है present perfect continuous. He is been studying for six hours, वो छः घंटों से पढ़ रहा है। पर अगर आपने इसे जोर दे के बोलना है तो आप कहेंगे he has been studying for six hours, he has been studying for six hour, वो सिक्स आवर्स से पढ़ तो रहा है। आगे एग्जाम्पल है पास्ट इंडेफिनिट की। ही गेव हर मनी, उसने उसे पैसे दे दिए। ही गेव हर मनी, उसने उसे पैसे दे दिए। अगर आपने ऐसे कहना है उसने उसे पैसे तो दे दिए, उसने उसे पैसे तो दे दिए, तो आपने क्या करना है कि पास्ट इंडेफिनिट में यूज होने वाला हेल्पिंग वर्ब, पास्ट इंडेफिनिट में कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज होता है, डिड, तो डिड, डिड लगा दिया, ही डिड। पर उसके बाद जो वर्ब की फॉर्म होगी वो हमेशा ही फर्स्ट फॉर्म लगेगी। जैसे he did give her money, उसने उसे पैसे दे तो दिए, he did give her money, तो यहाँ गिव नहीं लगेगा। अगर emphatic sentence में आपने कोई बात करनी है तो वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म ही यूज होगी, चाहे वो कौन सा भी टेंस हो, पर आगे वाला जो हेल्पिंग वर्ब है वो उस टेंस के अकॉर्डिंग ही यूज होगा। जैसे he did give her money, he did give her money. जैसे आपने बोलना है कि वो वहाँ गया तो था, तो आप बोलोगे he did go there, he did go there. Next example है पास्ट कंटिन्यूस टेंस की। You were dancing in rain, तुम रेन में डांस कर रहे थे। तो इसका जो con-, अ, emphatic sentence है you were dancing in rain, तुम डांस कर रहे थे रेन में। जोर देके बात बोल रहा है कि तुम डांस कर रहे थे रेन में, कर तो रहे थे, कि तुम डांस कर तो रहे थे, you were dancing in rain. अब आगे एग्जाम्पल है पास्ट परफेक्ट की। They've left for wedding, they've left for the wedding, वो शादी के लिए जा चुके हैं, वो शादी के लिए जा चुके हैं। अगर इसका एम्फेटिक बनाना है तो they have left for the wedding, they have left for the wedding, कि वो शादी के लिए जा तो चुके हैं। अगर आपको, अगर सपोज एक बंदा बोल रहा है कि वो शादी के लिए नहीं गए हैं, पर आपको पता है कि वो गए हैं, तो आप बोलेंगे they have left for the wedding, वो शादी के लिए चले तो गए हैं, वो शादी के लिए चले तो गए हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस की। They'd been writing for two hours, they'd been writing for two hours, वो दो घंटे से लिख रहे थे। तो इसका एम्फेटिक है Had. Past perfect tense में कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज होगा? They had been writing for two hours, they had been writing for two hours. अब हमारे पास फ्यूचर है, future indefinite, I will help everyone, मैं हर एक की मदद करूंगा। I will help everyone, I will help everyone, मैं हर एक की मदद करूंगा। इसमें वो जोर दे के बात बोल रहा है कि मैं हर एक की मदद करूंगा। फ्यूचर कंटिन्यूस है, I will be teaching you, मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूँगा। I will be teaching you, मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूँगा, पक्का पढ़ा रहा हूँगा। उस पर वो जोर दे के बात बोल रहा है। Future perfect, I will have learned flute by them, by then, I will have learned flute by then, मैं तब तक फ्लूट सीख चुका हूँगा, मैं तब तक फ्लूट सीख चुका हूँगा। अब इसका emphatic sentence है I will have learned flute by them, I will have, I will have learned flute by them. Next sentence की एग्जांपल है फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस, कि कोई बंदा फ्यूचर में कोई चीज़ कर रहा होगा किसी खास टाइम से। I will have been studying for six hours, I will have been studying for six hours, मैं छः घंटों से पढ़ रहा हूँगा। इसका जो emphatic sentence है I will have been, I will have been studying for six hours, इसमें फिर से जोर देके बात कही जा रही है कि मैं छः घंटों से पढ़ रहा हूँगा। तो ये हमारा emphatic sentence है। Emphatic sentences में एक और एग्जांपल मैंने साइड में बना रखी है इंपेरेटिव सेंटेंस की। इंपेरेटिव सेंटेंस वो होते हैं जिसमें किसी तरह का इंस्ट्रक्शन दिया गया हो, जैसे कि कहा गया है कम टुमारो, कल आ जाना। पर अगर आपको किसी को जोर दे के बात बोलनी है कि कल पक्का आ जाना, तो आप क्या करोगे, इंस्ट्रक्शन के पहले डू लगाओगे, do come tomorrow, do come tomorrow, कल पक्का आ जाना। तो emphatic sentences I hope कि आपको समझ आए होंगे। समझ आया तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है।